आज के समय में काला धागा पहनने का काफ़ी प्रचलन है। इस धागे को लोग गले, कमर, बाजू, हाथ, पैर आदि जगहों में बांधते हैं। मान्यताओं के अनुसार काला धागा पहनना बेहद शुभ माना जाता है। काला धागा पहनने से शत्रु बाधा, भूत प्रेत बाधा, बुरी नज़र, बुरी शक्तियों से काफ़ी हद तक बचाव भी होता है। इसके साथ ही कई ग्रह दोष भी दूर हो जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र में इसे बांधने के कई उपाय भी बताए गए हैं। कई लोग तो हाथ पैरों के दर्द को ख़त्म करने तक के लिए भी काला धागा बांध लेते हैं, लेकिन काला धागा हर किसी को नहीं पहनना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसी दो राशियां हैं जिन्हें भूल कर भी कभी भी काला धागा नहीं पहनना चाहिए, वरना इनको कई मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि के स्वामी मंगल हैं और काले धागे का संबंध राहु और शनि से होता है। शनि और मंगल दोनों में शत्रुता का भाव है। काला धागा पहनने से मंगल का शुभ प्रभाव खत्म हो जाता है और राहु का प्रभाव शुरू हो जाता है, जो कि दुर्भाग्य का कारण बनता है और जातक के जीवन में कई तरह की परेशानियां पैदा कर देता है। इसलिए मेष राशि के जातकों को सोच समझकर ही काला धागा पहनना चाहिए। मेष राशि की तरह ही वृश्चिक राशि का स्वामी भी मंगल ग्रह है। काले रंग से मंगलदेव रुष्ट हो जाते हैं, इसलिए इस राशि वाले जातकों को कभी भी हाथ, पैर, गले या कमर में काला धागा बिल्कुल भी नहीं बांधना चाहिए, क्योंकि यह नकारात्मक और अनिष्ट का संकेत देता है और जातक के लिए बहुत सारी परेशानियों का कारण बनता है। इसके अलावा कुंभ, मकर और तुला राशि के जातक के लिए काला धागा बांधना बेहद शुभ और अति उत्तम फलदायक होता है। इन राशि के जातकों पर शनि देवता का पहले से ही अच्छा प्रभाव होता है। अगर ऐसे प्रभाव के साथ ये जातक काला धागा बांधते हैं तो दुगना फायदा मिलता है। इसके अलावा बची हुई दूसरी सभी राशि के जातक काला धागा पहन सकते हैं। सिर्फ दो राशि के जातकों को काला धागा भूल कर भी नहीं पहनना चाहिए, जो कि मैं ऊपर बता चुकी हूँ। अगर आपकी कुंडली में राहु केतु कमज़ोर हैं जो पै, तो पैर में काला धागा पहनना जरूर होता है। काला धागा शनिवार के दिन ही पहने। साथ ही काले धागे को दो, चार या छः के घेरे में बांधना शुभ होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अपने जिस हाथ में काला धागा बांधा है उसमें किसी और रंग का धागा नहीं बांधना चाहिए। वही अगर अपने पहले से कोई और धागा बांध रखा है तो फिर हाथ में काला धागा नहीं पहनना चाहिए। कुल मिलाकर किसी दूसरे रंग के धागे के साथ आपको काला धागा नहीं पहनना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार महिलाओं को बाएं पैर में काला धागा पहनना चाहिए, क्योंकि महिलाओं के बाएं अंग को शास्त्रों में शुभ माना गया है, इसलिए काला धागा भी बाएं पैर में ही बांधना चाहिए। यदि आर्थिक संकट से जूझ रहे हो तो लाल किताब के अनुसार मंगलवार के दिन भी काला धागा शरीर में धारण कर सकते हैं, बेहद शुभ माना जाता है। कोशिश करें कि ये धागा शरीर के दाहिने हाथ या पैर में पहने। इस धागे को वैसे पैर में बांधना ज़्यादा बेहद शुभ माना जाता है। जब धागे का रंग हल्का हो जाए तो आप उसे मंगलवार को ही बदलें और नया धागा धारण कर लें। तो दोस्तों, अपने सनातन धर्म से जुड़ी जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए व्रत, त्योहार, पूजा पाठ और vastu के नियमों के बारे में जानने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।